हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत करते हैं हमारी GURUNEETi के सेवंथ लेक्चर, जिसमें हम बात करने वाले हैं हीट वाले सेक्शन। ओके, हीट वाला सेक्शन दो पार्ट्स में आएगा, GURUNEETi 7 और GURUNEETi 8। इस पार्ट्स में हम इस पार्ट में हम कवर करने वाले हैं calorimetry, thermal expansion, then heat transfer, then उसके बाद हमारा काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस वाला पार्ट। तो शुरुआत करते हैं हम कैलोरीमेट्री से। uh, पहला क्वेश्चन, 10 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर पे 20 ग्राम वाटर है और इसमें आप 100 डिग्री सेंटीग्रेड की वेपर इसके थ्रू पास करते हो, तो, तो फाइनल टेम्परेचर जो है वो 80 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। तो आपको बताना है कि फाइनल कितना मास अवेलेबल है। ठीक है, तो देखो 20 ग्राम जो है वो तो क्या है आपके पास वाटर, कितने डिग्री सेंटीग्रेड पे है, ये है 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे। ये इसका टेम्परेचर फाइनली कहां तक गया, 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक। हमने क्या यूज की थी इसमें, वेपर, वेपर हम मान लेते हैं एम ग्राम यूज की होगी। कितने पे है ये, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो वेपर जो है वो पहले क्या बनाएगी, वाटर बनाएगी 100 डिग्री सेंटीग्रेड का, फिर वो वाटर फाइनली क्या बनाएगा, वापस वाटर 100 डिग्री सेंटीग्रेड। ये हमारे पास फाइनल कंडीशन है। तो देखो पानी का टेम्परेचर 20 ग्राम का 10 से 100 तक करने में कितनी हीट चाहिए, तो डेल्टा क्यू रिक्वायर्ड और इधर से डेल्टा क्यू रिलीज्ड, इसको इक्वल कर दूं मैं, तो रिक्वायर्ड हीट क्या हो जाएगी, एम सी डेल्टा टी से लिखें तो एम सी डेल्टा टी कितना हो जाएगा, 80 माइनस सेवेंटी, एटी माइनस टेन। इधर क्या हो जाएगा, एक तो एम इंटू एल और वेपर की जो हीट होती है, लेटेंट हीट होती है वेपर से पानी बनने की, वो होती है 540, तो M into L 540 plus M one hundred से एटी। अब देखो पानी पहले वेपर में कन्वर्ट होगा और वेपर फिर वाप, पानी पहले, ये वेपर पहले पानी में कन्वर्ट होगा और पानी वापस टेम्परेचर अपना कम करेगा, फाइनली इसको 80 तक आना है, तो 100 से 80 तक वापस टेम्परेचर जो कम हुआ उसकी वजह से भी हीट निकलेगी। ठीक है, अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एम की वैल्यू मिलेगी 2.5 ग्राम। इसको सॉल्व करने से, है ना, ये पूरी इक्वेशन को जब आप सॉल्व करोगे आपको एम की वैल्यू मिल जाएगी 2.5 ग्राम। मतलब कि आपको इस पानी का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए 2.5 ग्राम वेपर यूज करनी पड़ेगी। तो टोटल फाइनल मास कितना बचेगा, उसने बोला कि फाइनल मास जो पानी का अवेलेबल रहेगा, देखो 20 ग्राम तो पानी पहले से था, है ना, तो 20 ग्राम तो पहले से था, प्लस हमने 2.5 वेपर फ्लो करवाई, वो भी मैं पानी में कन्वर्ट हुई, तो फाइनली मेरे पास जो टोटल मास है वो कितना है, वो है five point twenty 2.5 ग्राम। ये मेरे पास आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन। ओके, तो ये इसका सिंपल सा कंसेप्ट है कि आपको जो टोटल मास है उसे कन्वर्ट करना है पानी में, वेपर के टोटल मास को पानी में कन्वर्ट करना है। तो फर्स्ट का आंसर हो गया फोर्थ। आगे बढ़ते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे, एक बार आप इसे नोट करें। सेकंड क्वेश्चन बोल रहे हैं कि एक एम मास का कोई आइस का टुकड़ा इस तरह से है कि उसको एच हाइट से हम गिराते हैं, है ना। तो देखो एच हाइट से आइस के टुकड़े को आपने गिराया और वो बोल रहे हैं कि जो हीट होगी, है ना, वो सारी की सारी, है ना, बर्फ एब्जॉर्ब कर रहा है कितना, वन फोर्थ पार्ट, है ना, one quarter of the heat produced is absorbed by the ice and all energy ice gets converted into heat during the fall. तो ये बोल रहे हैं कि ये जो सारी की सारी एनर्जी है वो किस में कन्वर्ट हो रही है, हीट में। तो देखो एक टुकड़ा जब जमीन से इतनी हाइट पे था तो इसके पास इनिशियल एनर्जी कौन सी थी, पोटेंशियल एनर्जी थी ना, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। कितनी थी वो पोटेंशियल एनर्जी, mgh। अभी बोल रही है कि जब ये टुकड़ा गिरेगा एच हाइट से, है ना, तो ये सारी की सारी एनर्जी जो है वो हीट में कन्वर्ट होगी और वो जो हीट बनेगी उसका वन फोर्थ पार्ट खुद आइस को मिल जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे इसको जो एनर्जी मिली इस दौरान वो कितनी मिली, one fourth of M G H, है ना। अब ये एनर्जी क्या करेगी, इस बर्फ को पिघलाने के काम आएगी। तो ये बर्फ जब मेल्ट होगी तो उस केस में इसको मैं एम इंटू एल के इक्वल कर दूं, तो हाइट पूछा है, हाइट क्या हो जाएगा four L by G. Four L की वैल्यू कितना दिया हुआ है three point four ten to the power five, G कितना दिया आपको टेन, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास thirteen point six ten to the power four, यानी कि one thirty six into ten to the power three metre में है, इसको मैं लिख सकता हूँ वन थर्टी सिक्स किलोमीटर। तो मेरा आंसर क्या हो गया इसमें one thirty six kilometre, second option इसका करेक्ट हो गया। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना। तो इसमें बेसिक कंसेप्ट क्या है कि जो भी आइस की एनर्जी थी उस एनर्जी का वन फोर्थ पार्ट, भाई पूरी की पूरी एनर्जी तो हीट में कन्वर्ट हो रही है, उसमें से वन फोर्थ पार्ट खुद आइस को मिल रहा है, बाकी थ्री फोर्थ पार्ट जो है वो कौन लेके जा रहा है, एटमॉस्फेयर। ओके बच्चों, आते हैं हम हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला है कि R one R two radius के दो कॉपर के सॉलिड स्फीयर हैं, तो आपको उनमें एक केल्विन टेम्परेचर बढ़ाने के लिए कितनी हीट देनी पड़ेगी। तो देखो सिंपल सा फॉर्मूला होता है डेल्टा क्यू का, एम सी डेल्टा टी। दोनों स्फीयर कॉपर के हैं, मतलब कि C one equals to C two, delta T one और डेल्टा टी टू भी बराबर हैं, कितने हैं वन केल्विन के। तो ये सेम होने का मतलब delta Q directly proportional to M, और एम का मतलब क्या हो जाएगा डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। इसका मतलब वॉल्यूम में क्या आता है आर की पावर थ्री, अब आपको बताना है इनके लिए हीट का रेशियो, तो delta Q one by delta Q two, R one by R two की पावर थर्ड, आर वन की पावर कितना है, आर वन जो है one point five times of R two है, ये are to, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू की पावर थ्री, तो थ्री की power three and twenty seven by eight, ये मेरा थर्ड ऑप्शन इसका बन जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? ओके, तो ये हमारा कैलोरीमेट्री वाला सेक्शन जो चल रहा है उसका एक आसान सा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं हमारे अगले पार्ट। देखो बच्चों, CLC का जो नया सेशन शुरू होने वाला है 2023-24 के लिए, एडमिशंस जो अनाउंसमेंट है वो इस तरह से है कि टारगेट बैच जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, जो अगले साल NEET या JEE क्रैक करना चाहते हैं, जिन्होंने इस साल प्रिपरेशन नहीं की या की और अच्छी तरह से नहीं हो पाई मान लो उनकी प्रिपरेशन, तो उनके पास एक और मौका है अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करने का। टारगेट बैच जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट के लिए है नेक्स्ट ईयर एग्जाम देने के लिए, वो सिक्स अप्रैल से शुरू होने वाला है CLC में। इसी तरह से फाउंडेशन कोर्स जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ में जाने वाले हैं या इलेवंथ में जाने वाले हैं, उनके लिए वन ईयर ड्यूरेशन होगी कोर्स की, मतलब अगले साल जिनको जो इस साल टेंथ से इलेवन में जाने वाले हैं वो, और जो इलेवन से ट्वेल्थ में जाने वाले हैं वो, तो उनके लिए भी बैच स्टार्टिंग सिक्स अप्रैल है। सारे बैच सिक्स अप्रैल स्टार्ट हो रहे हैं। कौन कौन से? Eleventh moving, twelfth moving, twelfth pass जो टारगेट में रहेंगे। उसके अलावा टू इन वन कोर्स, कुछ बच्चे इलेवंथ में कोचिंग नहीं कर पाते, उनको लगता है कि ट्वेल्थ में दोनों साल का कैसे कवर करेंगे, तो ट्वेल्थ में ऐसे बच्चों के लिए इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों की प्रिपरेशन एक ही साल में करवाई जाएगी, तो उस बैच को नाम दिया गया टू इन वन, जो कि सिक्स अप्रैल से शुरू हो रहा है। उसके अलावा एनडीए कोर्स जो डिफेंस के कोर्सेज हैं उसमें भी टारगेट इलेवंथ फाउंडेशन और ट्वेल्थ फाउंडेशन के बैचेस सिक्स अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। और प्री फाउंडेशन सिक्स टू टेंथ के लिए जो बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं वो भी आपके, अ, सिक्स अप्रैल शुरू हो रहे हैं। जो बच्चे, अ, जिनको वो भी छोटी क्लास में है सिक्स टू टेंथ में, लेकिन उनका पूरा मानस है कि उनको NEET और JEE के आगे फाइट करना है, तो उनको ये बैचेस बिल्कुल ज्वाइन करने चाहिए ताकि उनका बेसिक जो है वो अभी से स्ट्रॉन्ग होता जाए। आगे बात करते हैं हम हमारे CLC के सेंटर्स के बारे में। अ, SIKAR हेड ऑफिस है, यहाँ पे आपको सारे तरह के बैचेस, अ, जो अवेलेबल हैं। उसके अलावा SIKAR के अलावा अलवर, जयपुर, जयपुर में हमारे दो सेंटर हैं, प्रेरणास्थली और विजयस्थली। उसके अलावा CLC की जो ऑफलाइन टेस्ट सेंटर है वो है कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली और हिसार, और ये इनके एड्रेस हैं। आप अगर इन शहर में हो या इनके आसपास हो तो आप ऑफलाइन टेस्ट दे सकते हैं। उसके अलावा ऑनलाइन टेस्ट तो आप घर पे कहीं भी दे सकते हैं, कहीं से भी दे सकते हैं। तो ये CLC के ऑफलाइन क्लासेस सेंटर और ये CLC के टेस्ट सेंटर, जहां पे ऑफलाइन क्लासेस है वहां पे भी टेस्ट अवेलेबल है ऑफलाइन, और उसके अलावा ये केवल टेस्ट सेंटर्स है कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली और हिसार में। ओके, तो एक बार आप इसे नोट करें। उसके अलावा DIAMOND TEST SERIES जो CLC की स्टार्ट हो रही है उसमें आपको 30 मार्च से लेकर के 4 मई तक पूरी इलेवेंथ पूरी ट्वेल्थ का कंप्लीट रिवीजन करवाया जाएगा। उसके लिए आपके 3 तो पार्ट टेस्ट है जो कि इलेवेंथ का पार्ट कवर करते हैं, 3 पार्ट टेस्ट ट्वेल्थ का पार्ट कवर करते हैं। उसके अलावा 2 Full Syllabus Test यहाँ पे है, AIOT 1, AIOT 2, AIOT means all India open test. उसके अलावा फिर दंगल है, दंगल पहला जो है उसमें इलेवेंथ का पूरा पार्ट कवर किया गया, दंगल जो सेकंड वाला उसमें ट्वेल्थ का पूरा पार्ट कवर किया गया। उसके अलावा जो 3 से लेके 7 तक के आखिरी के 5 दंगल है उसमें पूरा का पूरा Full Syllabus Test जो NEET के हिसाब से होगा वो आपको कवर करवाया जाएगा। और इसके थ्रू आपकी जो लास्ट मोमेंट जो प्रिपरेशन होती है उसको आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये DIAMOND TEST SERIES जो कि आपके NEET की प्रिपरेशन के लिए काफी बेनिफिशियल है। नेक्स्ट हम आते हैं हमारे स्लाइड पे। इसी में अगला पार्ट जो कैलोरीमेट्री में आता है, अपना हीट में आता है, वो आता है थर्मल एक्सपेंशन वाला। थर्मल एक्सपेंशन में आपको बोला है कि ग्लिसरीन के लिए आपने वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट इतना गिवन है और 40 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हम बढ़ाते हैं तो उसकी डेंसिटी में कितना चेंज होगा। हमें पता है कि टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम बढ़ता है, वॉल्यूम बढ़ता है तो डेंसिटी घटेगी। तो हमें केवल रिलेटिव चेंज पूछा है तो रिलेटिव चेंज होता है गामा डेल्टा टी, है ना। हालांकि ये चेंज नेगेटिव होता है पर हमें खाली वैल्यू बतानी है, इसलिए हम इसको ऐसे लिख देंगे। तो गामा कितना है 5 ten to the power minus four, delta T कितना है 40, तो ये आएगा 200 ten to the power minus four means point zero two. तो ये आपका फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? ओके, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। ये आपका फ्रैक्शनल चेंज का फॉर्मूला होता है। बेसिकली इसके और दो फॉर्मूला भी होते हैं, L बराबर L naught one plus alpha delta T या अल्फा टी, और इसी तरह से एरिया का होता है, एरिया बराबर A naught one plus beta delta T, और वॉल्यूम का होता है V बराबर V naught one plus gamma delta T. Okay, इसमें कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं हमारे, तो इसी से आपके रिलेटिव चेंज के फॉर्मूला आते हैं। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला ही होता है, डेंसिटी होता है वन बाई वॉल्यूम, इसलिए इसका फॉर्मूला आता है rho naught one minus gamma delta T. Okay, तो ये हमारा थर्मल एक्सपेंशन के बेसिक फॉर्मूला। नेक्स्ट आता है कि ब्रास और स्टील की जो दो रोड है उनके कोफिशिएंट है अल्फा वन अल्फा टू और उनकी लेंथ जो है एल वन एल टू है। ये बोलते हैं कि difference L two minus L one जो है वो हर टेम्परेचर पे सेम रहता है। तो difference L two minus L one dash और L two minus L one, मतलब किसी टी टेम्परेचर पे ये डिफरेंस और इनिशियली ये जो डिफरेंस है वो हमेशा इक्वल है। तो इसका मतलब इसको मैं कैसे लिखूंगा, तो इसमें हम ये बोल सकते हैं कि जो हमें डेल्टा एल दिया हुआ है वो कांस्टेंट दिया हुआ है, तो डेल्टा एल कांस्टेंट होने का मतलब ये हुआ कि L two dash minus L one dash बराबर L two minus L one. L two dash का फॉर्मूला भी मैंने आपके सामने लिखा था, L two one plus alpha two T minus L one one plus alpha one T, ठीक है। तो ये हो जाएगा L two L two alpha two T L one L one alpha one T L two minus L one. तो फाइनली देखो एल टू से एल वन ये तो कट जाएंगे, तो क्या था आपके पास L two alpha two T बराबर L one alpha one T. तो क्या आएगा आपके पास ये एल वन अल्फा वन बराबर एल टू अल्फा टू, जो कि एक डायरेक्ट रिजल्ट है, तो आपका आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन किसी को? तो इजीली आपका यहाँ पे ऑप्शन 15 है, नोट करें बेटा। बच्चों अगला आता है सिक्स क्वेश्चन। सिक्स क्वेश्चन में आपको वापस वही 88 सेंटीमीटर की कॉपर की रॉड गिवन है जो किसी अननोन एल्यूमिनियम रॉड के साथ है, और वापस में बोला है कि इसमें जो डिफरेंस ऑफ टेम्परेचर है वो टेम्परेचर के चेंज पे डिपेंड नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि वापस वही L two dash minus L one dash equals to L two minus L one. इसका मतलब जो अभी अपन ने सोल्व किया था जस्ट लास्ट क्वेश्चन में, क्या कंडीशन आएगी, एल वन अल्फा वन बराबर एल टू अल्फा टू, तो एल टू क्या हो जाएगा L one alpha one upon alpha two. L one कितना दिया आपको 88, कॉपर के लिए कांस्टेंट कितना दिया हुआ है 1.7 ten to the power minus five. Aluminium का अल्फा आपको दिया हुआ है यहाँ पे जो दिया हुआ है 2.2 ten to the power minus five. Solve करेंगे इसको, ये खत्म, ये खत्म, ये 4 टाइम्स कैंसिल आउट, तो यह जाएगा 68 सेंटीमीटर। ये आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया। इसमें कोई कंफ्यूजन? बिल्कुल पहले वाले क्वेश्चन की तरह ही है, इस बार वैल्यू पुट करनी है इसमें, ठीक है। तो ये आपका सेक्शन कंप्लीट हुआ जो आपका थर्मल एक्सपेंशन वाला था। अगला आता है कंडक्शन, हीट ट्रांसफर वाला पार्ट है। तो कंडक्शन में बेसिकली हम बात करते हैं हीट के फ्लो की, जो कि हीट का फ्लो हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर होता है। पहला क्वेश्चन दिया है कि एक रॉड के एंड्स जो है वो एक बार तो आपने एक एंड 100 पे रखा हुआ है, दूसरा 110 पे रखा हुआ है। दूसरे केस में आपने रो, उसी रॉड को एक बार 200 पे रखा हुआ है और एक बार 210 पे रखा हुआ है। देखो जो हीट फ्लो रेट होती है ना, delta Q by delta T, उसका फॉर्मूला होता है K A delta T by L. अब जो ये जो हीट फ्लो रेट है जिसको हम हीट करंट बोलते हैं, वो डायरेक्टली किस पे डिपेंड कर रही है, प्रोपोर्शनल टू डेल्टा टी है। इसका मतलब जब तक टेम्परेचर डिफरेंस कांस्टेंट है तब तक आपकी हीट फ्लो रेट चेंज नहीं होगी। हमने चाहे टेम्परेचर चेंज कर दिया लेकिन डिफरेंस पहले भी कितना था, पहले भी डिफरेंस था 10 डिग्री सेंटीग्रेड का, अब भी डिफरेंस कितना है, अब भी डिफरेंस है 10 डिग्री सेंटीग्रेड का। तो डिफरेंस 10 डिग्री सेंटीग्रेड का मेंटेन है, इसका मतलब हीट फ्लो रेट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसका मतलब पहले अगर 4 जूल पर सेकंड है तो अब भी क्या होगा, फोर, 4 जूल पर सेकंड ही होगा। तो आपका सेवंथ जो है वो सेवंथ का फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि दो सेम डायमेंशन के आपके मेटेलिक वायर है और इनकी जो, अ, सीरीज में आपको इन्होंने, आ, इनको आपने जोड़ा हुआ है। अब इनकी लेंथ दोनों की सेम है, एरिया दोनों का सेम है, है ना। लेकिन अब ये बोल रहे हैं कि इसका इफेक्टिव थर्म-, अ, थर्मल, ये इफेक्टिव कंडक्टिविटी बतानी है। तो देखो एरिया उतना ही लेना है और जो इफेक्टिव लेंथ लोगे वो कितनी हो जाएगी, 2L। तो पहले वाले का सिग्मा 1 और दूसरे वाले का सिग्मा 2 है, तो इस वाले का सिग्मा बताना है। तो देखो सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है, रेजिस्टेंस किस तरह से जुड़े जाते हैं, R net equals to R one plus R two. R net क्या हो जाएगा, 1 upon sigma L effective by A, 1 upon sigma 1 L by A, 1 upon sigma 2 L by A. और यहाँ एल इफेक्टिव का मतलब क्या, देखो ए से ये तो कट जाएगा पहले, ये हो जाएगा two L by sigma L by sigma 1 और एल बाई सिग्मा 2। तो सिग्मा क्या हो जाएगा, 2 sigma 1 sigma 2 upon sigma 1 plus sigma 2। तो मेरा आंसर हो जाएगा इसका थर्ड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो इजीली आपको जो कॉम्बिनेशन के कंसेप्ट होते हैं वो यहाँ लगाने हैं, ठीक है। तो यहाँ उन्होंने इफेक्टिव थर्मल कंडक्टिविटी पूछी है। इफेक्टिव का मतलब क्या है कि दोनों तारों को जोड़ने के बाद जो फिजिकल डायमेंशन बने उसी डायमेंशन का एक नए मटेरियल का वायर यूज करें ताकि जितना रेजिस्टेंस इसका आ रहा है उतना ही बाद वाले का भी आए, ठीक है। और ये क्वेश्चन हम करंट वाले कंसेप्ट में जो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है वैसे करें या हीट वाले कंसेप्ट में जो थर्मल रेजिस्टेंस होता है वैसे करें, सेम आंसर आएगा। ओके, तो एट्थ क्वेश्चन आपका हो गया। फिर अगला आता है नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन बोल रहे हैं कि दो एक जैसे ऑब्जेक्ट हैं, लेकिन इसमें खास बात क्या है, है ना, कि उसकी जो सी है ना वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है। मतलब स्पेसिफिक हीट जो है वो टेम्परेचर पे डिपेंडेंट है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा स्पेसिफिक हीट बढ़ेगी। मतलब ये बोल सकते हैं कि आप 0 से 1 तक अगर टेम्परेचर बढ़ाते हो तो आपको कुछ डेल्टा क्यू वन हीट चाहिए, लेकिन इसी टेम्परेचर को अगर आप, अ, 40 से 41 तक लेके जाते हो तो आपको कुछ क्यू टू हीट चाहिएगी। और अगर इसी को आप 90 से 91 तक लेके जाते हो तो आपको कुछ Q3 heat चाहिएगी। तो, तो ध्यान रखना इसमें Q3 ज्यादा आएगा, मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा उसमें फर्दर और चेंज अगर आपको करना है तो आपको ज्यादा हीट सप्लाई करनी पड़ेगी। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये तो अपना बेसिक कंसेप्ट हो गया। अब इसमें ये बोल रहे हैं कि एक ऑब्जेक्ट जीरो पे और एक फिफ्टी पे है, है ना, तो कॉमन टेम्परेचर क्या होगा? तो देखो एक ऑब्जेक्ट मास सेम कर दिया हमने, है ना, तो एक जीरो पे रखा, एक हंड्रेड पे रखा। मैं मान लेता हूं कि कॉमन टेम्परेचर कुछ टी आया होगा। तो देखो जब वो हंड्रेड से टी आएगा तो उस केस में एवरेज वैल्यू सी की ज्यादा आएगी, है ना। तो एम मैं इसको मान लेता हूँ C one delta T one और ये आ जाएगा M C two delta T two, है ना। अगर इसमें देखना एवरेज वैल्यू सी की जो है जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा सी बढ़ेगा, तो टी से हंड्रेड का जो एवरेज इफेक्टिव, अ, स्पेसिफिक हीट आएगी वो ज्यादा आएगी बजाय जीरो से टी के लिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सी टू है, अ, उसके मुकाबले सी वन कम है, तो इसका मतलब डेल्टा टी वन जो है वो ज्यादा होना चाहिए किससे, डेल्टा टी टू से। अब ऐसा होने के लिए क्या होना चाहिए कि जो टी है वो फिफ्टी से ऊपर आना चाहिए। टी जब फिफ्टी से ऊपर आएगा तो इस, मान लो सपोज सिक्सटी आ रहा है तो इसका टेम्परेचर में सिक्सटी का चेंज हुआ और इसका सौ से सिक्सटी यानी कि केवल फोर्टी का ही चेंज होगा। इसका मतलब ध्यान रखना डेल्टा टी वन ज्यादा तभी हो सकता है जब ये टी जो है वो कितना हो, अ, फिफ्टी से ज्यादा हो। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना? और इसको आप आगे सॉल्व करें तो लिख सकते हैं T minus zero greater than hundred minus T, इसका मतलब to T greater than hundred, इसका मतलब टी ग्रेटर देन फिफ्टी। ओके, तो ये आपका मैथमेटिकल सॉल्व करने से आंसर बन जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? आगे बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन में आपको दो, अ, स्लैब दी गई है, दोनों पैरेलल में, और आपको वापस वही थर्मल कंडक्टिविटी बतानी है इफेक्टिव। पहले सीरीज का बताया, पैरेलल का बताना है। तो पैरेलल में देखो रेजिस्टेंस कैसे जोड़ते हैं, वन अपॉन आर पी बराबर one upon R one plus one upon R two. तो ये हमारा पैरेलल का फॉर्मूला होता है। अब देखो आर का फॉर्मूला क्या होता है, आर होता है वन अपॉन के एल बाई ए। तो यहाँ पे इफेक्टिव जो पैरेलल में है उसमें एरिया कितना आएगा, जब आप इसी सिस्टम को एक बड़ी स्लैब से रिप्लेस करोगे तो उसका एरिया आपको टू ए लेना पड़ेगा और लेंथ लेनी पड़ेगी वही डी के बराबर, है ना। तो देखो ये क्या हो जाएगा, के ए वन अपॉन में तो ऊपर आ जाएगा, के ए का मतलब टू ए और लेंथ क्या है डी। ये क्या हो जाएगा K one A by D plus K two A by D. तो ए बाई डी कट जाएगा तो मेरे पास के क्या आ जाएगा, K one plus K two by two. तो ये हो जाएगा मेरे पास फोर्थ ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो आपका टेंथ का आंसर हो गया फोर्थ, वही जो आपके पैरेलल और सीरीज के कंसेप्ट है वो काम में लेने। ये सेम क्वेश्चन आपकी जो है करंट इलेक्ट्रिसिटी वाले पार्ट में भी बनते हैं। ओके बेटा, आगे बढ़ते हैं हमारे अगले इलेवेंथ क्वेश्चन पे। इलेवेंथ क्वेश्चन में हम बात करते हैं कि सेम लेंथ और सेम क्रॉस सेक्शन एरिया, है ना, कि दो रॉड है उनको एक साथ अपन ने जोड़ दिया, तो देखो लेंथ सेम और एरिया सेम, ठीक है, इसकी भी लेंथ एल है, इसकी भी लेंथ एल है, इसका भी एरिया ए और इसका भी एरिया ए। अब इसमें एक तो है कॉपर और एक है स्टील। अब ये बोल रहे हैं कि इनकी थर्मल कंडक्टिविटी आपको दिया हुआ है, है ना, ये कॉपर के लिए और ये स्टील के लिए। अभी बोल रहे हैं कि कॉपर का एक एंड जो है वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे है, स्टील का एंड जो है वो कहाँ पे, 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो जो इनका कॉम्बाइंड ये जो जंक्शन है उसका टेम्परेचर बताना है। तो देखो हीट हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर फ्लो होती है, मतलब ये I1 और ये I2। अब सीरीज में अगर दो रोड कनेक्ट हो तो उनमें हमेशा करंट इक्वल होती है। करंट इक्वल होने का मतलब I1 equals to I2। I1 I2 क्या होता है, अब ये I1 का मतलब यहाँ क्या है, हीट करंट। हीट करंट का फॉर्मूला होता है delta T by R one और ये डेल्टा टी वन, ये delta T two by R two, ठीक है। डेल्टा टी वन कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस टी, और ये कितना हो जाएगा कॉपर का के, है ना, और ये एरिया और डिवाइड बाय लेंथ, ये हो जाएगा K aluminium area T minus zero by length. अब देखो एरिया और लेंथ तो कट जाएगा, के कॉपर कितना दिया हुआ है 385, तो ये हो जाएगा 385 100 minus T equals to fifty T. तो इस केस में आपके पास टी कितना आ जाएगा, इसको जब सॉल्व करेंगे तो टी आएगा four thirty five, three eighty five by four thirty five, three eighty five by four thirty five into hundred. तो सॉल्व करने पे जो आपका टेम्परेचर आएगा वो अप्रॉक्स 88.5 डिग्री सेंटीग्रेड बनेगा इसको सॉल्व करने पे, ठीक है। तो ये आपका इलेवेंथ का आंसर हो गया सेकंड। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये आपका जो है वो कंडक्शन वाला पार्ट यहाँ पूरा होता है। अगला पार्ट आता है आपका रेडिएशन, जो कि हीट ट्रांसफर का एक और मेथड है। अब रेडिएशन में देखो आपको बोल रहे हैं कि एक आयरन के पीस को हम हीट करते हैं फ्लेम से, है ना। तो पहले तो ये डल रेड मतलब कि लाल हुआ, है ना, फिर ये रेडिश येलो, है ना, फिर उसके बाद फाइनली ये व्हाइट हो गया, व्हाइट हॉट हो गया, है ना। तो correct explanation above observation is possible. तो देखो हमें एक रूल यहाँ पता है, विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। तो विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या कहता है कि जो ई लैम्डा होता है उसका लैम्डा के साथ वेरिएशन इस तरह से होता है, है ना।
और ये जो लैम्डा एम होता है वो डायरेक्टली किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर के इनवर्स पे। मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो लैम्डा एम यानी कि वो वेवलेंथ जिसके कोरस्पॉन्डिंग मैक्सिमम रेडिएशन इमिट होता है वो वेवलेंथ जो है वो घटेगी। वेवलेंथ घटना मतलब कि फ्रीक्वेंसी बढ़ना, ऐसा बोल सकते हैं। तो देखो रेड की फ्रीक्वेंसी तो कम होती है, है ना, और ब्लू की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। तो जैसे जैसे आपका कलर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, फ्रीक्वेंसी बढ़ने की वजह से पहले वो रेड से किधर शिफ्ट हो रहा है, हाँ, ब्लू की तरफ, और ब्लू के बाद फिर वो व्हाइट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका रीजन क्या हो जाएगा आपका, Wien's displacement law, fourth option. अगला आता है बच्चों हमारा थर्टीन क्वेश्चन। थर्टीन क्वेश्चन में आपको बोला गया कि तीन स्टार्स हैं, है ना, उनके जो लाइट आ रही है उसको हमने ऑब्जर्व किया तो ये पता चला कि it was found that intensity of violet colour is maximum in the spectrum of P। मतलब P का जो लैम्डा है वो वॉयलेट पे सेट है, है ना, तो लैम्डा एम पी जो है वो क्या है, वॉयलेट है। फिर उसके बाद intensity of green colour is maximum in the spectrum of R, तो आर में क्या है, आर में है ग्रीन कलर मैक्सिमम। फिर उसके बाद बोला कि आ, है ना ग्रीन, उसके बाद फिर बोला intensity of red is maximum in Q, है ना, अब रेड जो है वो किसमें है, क्यू में, ठीक है। अब देखो हमें पता है कि वॉयलेट कलर की फ्रीक्वेंसी जो है वो ज्यादा होती है, है ना, वॉयलेट कलर की फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं टेम्परेचर भी किसका ज्यादा होगा, है ना, वॉयलेट वाले का ही ज्यादा होगा। तो इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं टेम्परेचर ऑफ पी ग्रेटेस्ट है, फिर आर और फिर क्यू। तो मेरा थर्ड ऑप्शन यहाँ हो गया, वही विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ है ना, कि जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी टेम्परेचर बढ़ाओगे, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो लैम्डा एम घटेगा, तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, और हमें पता है वॉयलेट की फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होती है, ठीक है। तो इस वजह से आपका आंसर हो जाएगा इसका थर्ड ऑप्शन, है ना। सिंपल टेम्परेचर कंपेयर करना है, दोनों क्वेश्चन विन्स लॉ के थे देखो ये, ठीक है। अगला भी जो आता है वो विन्स लॉ पे आता है। तो फोर्टीन क्वेश्चन पे आते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन बोल रहे हैं कि किसी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर है ना, ब्लैक बॉडी का टेम्परेचर जो है वो five six, five seven six zero है, तो इसके कोरस्पॉन्डिंग लैम्डा एम निकाल लो सबसे पहले तो आप, है ना। और आपको बी कितना दिया है, two point eight eight ten to the power six divide by five seven six zero, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व करोगे और जो यूनिट्स यहाँ पे दी हुई है तो उसके हिसाब से ये दिया हुआ नैनोमीटर इंटू केल्विन, और इधर आपका टेम्परेचर है केल्विन से केल्विन कटेगा तो आपका आंसर आएगा 500 नैनोमीटर। मतलब ये हुआ कि जो लैम्डा, जो टेम्परेचर ऑब्जेक्ट का वो 500 नैनोमीटर टेम्परेचर जिस तरह से है उसके कोरस्पॉन्डिंग लैम्डा में आएगा 500 नैनोमीटर। तो ये अपन ग्राफ बना देते हैं, है ना। तो ये लैम्डा एम कितना है, 500 नैनोमीटर। हमें पता है कि जो लैम्डा एम पे रेडिएशन रेट होती है वो मैक्सिमम होती है, और लैम्डा एम 500 पे कितनी दी हुई है हमें, you to, तो ये दिया हुआ you to.
ठीक है, फिर उसके बाद हजार वाली वेवलेंथ पे जो इस, अ, है वो है you three, और जो 250 वाली वेवलेंथ है, 250 वाली वेवलेंथ पे कितना दिया आपको, है ना, ये 250 और ये कितना है 1000, इस पे दिया हुआ है you one. तो देखो मैं you one और you three को तो कंपेयर कर नहीं सकता, लेकिन मैं इतना जरूर बोल सकता हूँ कि जो मैक्सिमम वेवलेंथ होती है, मैक्सिमम रेडिएशन वाली वेवलेंथ होती है लैम्डा एम, इसके कोरस्पॉन्डिंग रेडिएशन रेट मैक्सिमम होती है। इस वजह से 500 वाली जो रेट होगी, कौन सी है ये रेट, you to, ये तो पक्का मैक्सिमम है। You one और you three उससे कम ही आएँगे। You one you three का डायरेक्ट रिलेशन आपस, आपस में रिलेशन तो नहीं बता सकते, हम केवल इतना बोल सकते हैं you one और you three you to से जरूर कम आएँगे, और ऐसा मेरे पास केवल एक ही ऑप्शन है थर्ड, है ना। पहला ऑप्शन तो बोल रहा है you three zero पे जीरो तो नहीं रहेगा, इतना तो कंफर्म है कि 1000 नैनोमीटर वेवलेंथ पे भी कुछ तो इमिशन होगा, इसलिए जीरो तो कतई नहीं होगा। फिर U one greater than U two, ये गलत हो गया क्योंकि you to जो है वो मैक्सिमम लैम्डा एम के कोरस्पॉन्डिंग रेडिएशन है, तो you to तो मैक्सिमम आना ही है। और you one भी जीरो नहीं आएगा क्योंकि you one पे भी थोड़ा बहुत तो रेडिएशन आएगा ना 250 वाली वेवलेंथ पे। इसका मतलब हर वेवलेंथ पे थोड़ा बहुत तो रेडिएशन इमिट होता ही है, बट एक वेवलेंथ ऐसी होती है जिसपे मैक्सिमम रेडिएशन आता है, उस रेडिएशन की जो वेवलेंथ है मैक्सिमम रेडिएशन वाली, वो है यहाँ पे सॉल्व करने पा रहा है 500 नैनोमीटर। ठीक है, तो ये भी आपका तीसरा क्वेश्चन भी जो है वो इसी रूल पे बेस्ड है, इसमें कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं। 15 में आपको बोला है कि एक, अ, स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है उसकी रेडियस 12 है और 500 केल्विन टेम्परेचर पे 450 की रेट से पावर इमिट कर रहा है। इसकी रेडियस को आधा और टेम्परेचर को डब-, अ, डबल किया तो जो रेडिएशन पावर उसमें क्या फर्क पड़ेगा। देखो रेडिएशन पावर का फॉर्म, सिंपल सा फॉर्मूला होता है sigma A epsilon T four. इसका मतलब पावर डायरेक्ट एरिया में क्या आता है, आर स्क्वायर आता है और टी फोर। अब हमने क्या किया इसमें, रेडियस को तो किया आधा, यानी कि आर के बजाय इसको कर दिया आर बाई टू और टेम्परेचर को कर दिया डबल, तो टेम्परेचर हो जाएगा टू टी, ये पावर फोर और ये फोर पावर। सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, टू की पावर टू और टू की पावर फोर, यानी कि वन अपॉन टू की पावर टू बच जाएगा, यानी कि वन अपॉन फोर बच जाएगा, यानी कि P dash is four times of P. P कितना है आपके पास 450, तो 450 से 4 गुना यानी कि आएगा 1800 वाट। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो बिल्कुल बेसिक सा जो आपका स्टीफन बोल्ट्जमैन रूल होता है उस पे बेस्ड ये क्वेश्चन है और ये पावर का, रेडिएशन पावर का सबसे जनरल फॉर्मूला है। इसमें कोई कंफ्यूजन? 15 हो गया। Then उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं।
16 पे बिल्कुल रेडिएशन को उसी फॉर्मूला पे क्वेश्चन है कि किसी ऑब्जेक्ट की रेडिएशन पावर P है जब उसकी वेवलेंथ लैम्डा नोट पे मैक्सिमम रेडिएशन आता है। बाद में आपने टेम्परेचर इस तरह से चेंज किया कि जो मैक्सिमम रेडिएशन है वो थ्री लैम्डा बाई फोर पे शिफ्ट हुआ। तो पहले देखो इस तरह से रेडिएशन था, फिर आपने इसका टेम्परेचर बढ़ाया और टेम्परेचर बढ़ा के जो रेडिएशन उसको कहाँ शिफ्ट कर दिया, इधर शिफ्ट कर दिया। तो इसका मतलब पहले वाला जो रेडिएशन था, आ, पहले थ्री लैम्डा नोट पे अगर मैक्सिमम था तो अब मैक्सिमम कहाँ पे शिफ्ट हो गया, थ्री लैम्डा बाई फोर पे। इसका मतलब ऑब्वियसली बात है टी टू जो है वो टी वन से जो है वो क्या होगा, ज्यादा होगा। ध्यान रखना टेम्परेचर बढ़ाने पे लैम्डा एम पीछे की तरफ शिफ्ट होता है, यही तो विन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ होता है। तो अब इन्होंने बोला कि lambda M inversely proportional to T है, तो मैं लैम्डा डैश अपॉन लैम्डा को लिखूंगा T by T dash. Lambda dash कितना है मेरे पास, थ्री लैम्डा नोट बाई फोर, और पहले कितना था लैम्डा नोट, इसका मतलब टी डैश कितना हो जाएगा, टी डैश हो जाएगा मेरे पास four by three into T. मतलब मैंने टेम्परेचर को फोर बाई थ्री टाइम्स किया। अब हमें पता है कि radiation power is directly proportional to temperature to the power four, तो इसका मतलब पी डैश कितना हो जाएगा, four by three to the power four times of P. ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर आपने इतना किया ना तो पावर इतने पावर फोर कर दो फिर उसमें, तो फोर की पावर फोर यानी कि टू फिफ्टी सिक्स और ये हो जाएगा एटी वन टाइम्स ऑफ पी। तो मेरा आंसर क्या हो गया, फर्स्ट ऑप्शन। तो इसमें मेरा आंसर बन जाएगा फर्स्ट ऑप्शन सिक्सटीन में। इसमें कोई कंफ्यूजन? ओके, आगे बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट सेक्शन में। तो ये यहाँ तक अपने रेडिएशन पावर के क्वेश्चंस थे। आगे आता है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग वाला सेक्शन। इसके भी क्वेश्चंस काफी पूछे जाते हैं और इसका एक बिल्कुल बेसिक सा फॉर्मूला है जिसपे अपने सारे क्वेश्चन यहाँ आए हुए हैं। तो यहाँ क्या है कि एक पानी की कुछ अमाउंट है जिसको आपने सत्तर से साठ तक ठंडा किया और आपको कितना टाइम लगा, पांच मिनट। तो उसी पानी का टेम्परेचर साठ से चौवन होने में और पांच मिनट लगता है, तो कितना टेम्परेचर जो है वो सराउंडिंग का है। तो बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है। यहाँ पे कंसेप्ट होता है T two minus T one upon delta T बराबर K T two plus T one by two minus T naught. ये एक बेसिक फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूला पे बेस्ड आप दो इक्वेशन बना लो, है ना। केस वन में क्या किया अपन ने, केस वन में टेम्परेचर को सेवेंटी से सिक्सटी तक लेके आए, है ना। Basically T one minus T two कर देता ना, पहले टेम्परेचर ज्यादा था बाद में कम था, तो T one minus T two है ना, सेवेंटी और ये सिक्सटी। कितना टाइम लगा इसको ठंडा होने में, पांच मिनट, पांच मिनट। के seventy plus sixty by two minus T naught. फिर इसी तरह से केस टू की इक्वेशन आपके पास बन जाएगी, क्या बनेगी, sixty minus fifty four degree centigrade by five minute K sixty plus fifty four by two minus T naught. इस इक्वेशन को थोड़ा हम, हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, इक्वेशन 1 और 2 को डिवाइड करते हैं। तो हम जब 1 और 2 को डिवाइड करेंगे, 1 डिवाइड बाई 2, तो 1 डिवाइड बाई 2 करने से क्या होगा, देखो ध्यान समझना, उधर क्या आ जाएगा टेन बाई फाइव के, ये आ जाएगा sixty five minus T naught. दूसरी इक्वेशन आएगी मेरे पास, अ, six by five K fifty seven minus T naught. Five से फाइव कैंसिल, के से के कैंसिल। जब इसको सॉल्व करेंगे तो अपना जो टी का आंसर आएगा इसको सॉल्व करने पे वो आएगा 45 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसको सॉल्व करने पे टी कितना जाएगा, टी नॉट 45 डिग्री सेंटीग्रेड। बस आपको यहाँ कैलकुलेशन वाला पार्ट जो है वो पूरा करना है, ठीक है। तो बेसिक कंसेप्ट क्या है, दो केस के दो इक्वेशन बनाओ और उसके बाद फिर सॉल्व करना दोनों इक्वेशन को डिवाइड करके, फिक्स तरीका है। और सारे question Newton's law of cooling के इसी मेथड पर आए हुए हैं, ठीक है। तो ये आपका 17 क्वेश्चन नोट करें बेटा। अगला आता है बच्चों हमारा 18 क्वेश्चन, बिल्कुल सिमिलर कंसेप्ट पे। आपको बोला गया कि ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर 3T से 2T तक डिक्रीज हुआ और उसको कितना टाइम लगा, 10 मिनट, ठीक है। फिर कमरे का टेम्परेचर आपको टी दिया हुआ है, तो बोल रहे हैं कि अगले 10 मिनट के बाद ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर क्या होगा। तो 3T से 2T हुआ और फिर मान लिया x हुआ और टेम्परेचर सराउंडिंग का कितना दिया हुआ है, T। तो केस 1 की इक्वेशन क्या बनेगी, जैसा अपन ने पहले बनाई थी वैसे ही, 3t minus two T divide by ten minute K three T plus two T by two minus T. Case 2 में इक्वेशन क्या बन जाएगी आपके पास, केस 2 में इक्वेशन बनेगी आपके पास two T minus X divide by ten minute K two T plus X by two minus T. Equation 1 और इक्वेशन 2। अगेन बेटा इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो तो आपके पास क्या जाएगा, T by two T minus X, है ना, 10 से 10 तो कट जाएगा ना, तो मैं इसको यहीं पे डिवाइड कर देता हूँ आपके सामने, ठीक है। तो जैसे इनको डिवाइड करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा, देखो यहाँ दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करेंगे ना तो के से के खत्म, डेल्टा टी से ही खत्म, तो इधर आ जाएगा आपके पास, अ, 1.5 टी और ये आ जाएगा एक्स बाई टू, तो टी से टी खत्म, ये कितना आ जाएगा one upon two T minus X बराबर थ्री बाई एक्स। सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास, अ, सिक्स टी बराबर फोर एक्स, तो एक्स बराबर six T by four, it means three T by two. तो थ्री टी बाई टू जो है आपका सराउंडिंग, अ, ये जो ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर होगा अगले 10 मिनट बाद, मतलब पहले 10 मिनट में थ्री टी से टू टी हुआ, फिर अगले 10 मिनट में टू टी से one point five times of T होगा, ठीक है। तो ये आपका एटीन क्वेश्चन में आपका आंसर हो जाएगा फर्स्ट, बिल्कुल सिमिलर कंसेप्ट, वही दो इक्वेशन बना के सॉल्व करने वाला क्वेश्चन।
अगला आता है नाइनटीन्थ क्वेश्चन। नाइनटीन्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक वापस वही एक कॉफी टी टेम्परेचर में 90 से 80 तक कूल होती है और कमरे का टेम्परेचर है 20, तो 80 से 60 में कितना टाइम लगा। देखो पहले केस में आपसे टी नोट पूछा था, दूसरे केस में आपसे फाइनल टेम्परेचर पूछ लिया, अब यहाँ तीसरी चीज टाइम पूछ लिया, ले दे करके इक्वेशन वही बनानी है। तो केस वन की इक्वेशन क्या बनेगी, 90 माइनस 80 बाई टी के 90 प्लस 80 बाई 2 माइनस 20, है ना। दूसरे केस की इक्वेशन क्या बनेगी, 80 minus 60 by T dash K 80 plus 60 by 2 minus 20, ठीक है। तो ये केस टू की इक्वेशन। अब इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो आप, तो दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करोगे तो देखो यहाँ पे इनको डिवाइड करेंगे तो इक्वेशन वन और टू है ना, इनको डिवाइड किया मैंने तो क्या आएगा मेरे पास, ये टेन बाई टी ट्वेंटी और इधर टी डैश, ठीक है। कैसे के कट जाएगा, ये कितना आ जाएगा मेरे पास 85 माइनस और ये एवरेज आएगा इसका 85 माइनस 20 65, इसका एवरेज आएगा 50, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया, तो टी डैश कितना हो जाएगा मेरे पास 130 बाई फिफ्टी टी, इसका मतलब हो जाएगा 13 बाई फाइव टी, 13 बाई फाइव टी यानी कि मेरा आंसर हो गया फर्स्ट ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो 19 में फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे 20 नंबर क्वेश्चन पे, और ये अपना यहाँ पे जो है रेडिएशन वाला पार्ट भी कंप्लीट होता है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग पे। इसके बाद अपना जो अगला पार्ट शुरू होता है वो आता है KTG, kinetic theory of gas. तो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस में हम बात करेंगे शुरुआत 20 नंबर क्वेश्चन से। आपको बोला है कि कांस्टेंट प्रेशर और टेम्परेचर, कांस्टेंट वॉल्यूम पे किसी गैस की मोलर स्पेसिफिक हीट जो है वो सीपीसीवी होती है। तो सीपी बाय सीवी आर से हम लिखते हैं, सीपी बाय सीवी को हम गामा से लिखते हैं, ठीक है। ये तो इस रेशियो होता ही है ना, सीपी माइनस सीवी हमेशा ध्यान रखना आर के इक्वल होता है, और सीपी बाय सीवी जो है वो गामा के इक्वल होता है, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि सीवी क्या होगा, तो इसमें सीपी बाय सीवी होता है गामा, तो गामा अब यहाँ पे सीवी का जो फॉर्मूला होता है वो फिक्स होता है एफ बाई टू आर, या एफ बाई टू आर की जगह आप लिख सकते हो one upon gamma minus one into R. तो ये मेरे पास फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी का। ओके, अगला आता है ये बोल रहे हैं कि 21 में एक ग्राम हीलियम का टेम्परेचर T1 से T2 तक बढ़ाने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए। देखो डेल्टा यू जो इंटरनल एनर्जी होती है वो फिक्स होती है F by two N K T. अब नंबर ऑफ मोल कैसे निकालेंगे, है ना, सिंपल सी बात है, F by two N K T या एफ बाई टू यहाँ पे N number of mole, number of molecule, है ना। अब देखो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकालने के लिए आपके पास सिंपल सा कंसेप्ट होता है mole into N A. Mole कैसे निकालेंगे, mass by molar mass into N A. Helium का कितना मास दिया है, वन ग्राम। हीलियम का मोलर मास क्या होता है, फोर ग्राम। तो आपका पास नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कितना आएंगे, एन ए बाई फोर, तो इधर आ जाएगा N A by four Boltzmann constant, और ये डेल्टा टी होता है ना, तो ये हो जाएगा T two minus T one. तो बताओ आपका आंसर क्या हो जाएगा, three by eight N A K B T two minus T one, third option. बिल्कुल डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन, केवल आपको थोड़ा सा मोल कंसेप्ट यूज करते हुए नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकालने थे। ओके, तो ये इसका फॉर्मूला होता है। डेल्टा यू के दो फॉर्मूला होते हैं हमारे पास, एक तो होता है F by two N R delta T use कर सकते हो, और दूसरा होता है F by two N K delta T, है ना। इन दोनों फॉर्मूला में डिफरेंस क्या है, इसमें स्मॉल एन का मतलब होता है मोल और ये होता है capital N number of molecules. जब भी मोल होता है तो साथ में आर आता है, जब भी मॉलिक्यूल्स होते हैं साथ में के आता है। ओके, तो ये चीज हमारे पास ध्यान रखना, मतलब यहाँ पे N small N into R होता है और यहाँ पे कैपिटल एन इंटू के होता है। ओके, बाकी दोनों फॉर्मूला सेम है। अगला आता है, मतलब सेम चीज के फॉर्मूला है, डेल्टा यू दोनों से निकाल सकते हो। अगला आएगा 21 के बाद 22। ये बोल रहे हैं कि मीन फ्री पाथ की वैल्यू क्या होती है। भाई सिंपल सा फॉर्मूला होता है मीन फ्री पाथ का, one upon root two pi D square number of molecule by volume. अब किसी भी गैस के लिए जो मीन फ्री पाथ होता है लैम्डा बार, वो उनके डायमीटर के स्क्वायर के इनवर्स में आता है। अब डायमीटर का स्क्वायर बोलो या रेडियस का स्क्वायर बोलो, बात तो एक ही है। तो रेडियस के स्क्वायर के इनवर्स में आएगा, तो आपका सेकंड ऑप्शन इसका हो गया 22 का। कोई कंफ्यूजन? अगला आता है 23। 23 में बोल रहा है सीपी बाई सीवी की वैल्यू क्या हो जाएगी। भाई सीपी बाई सीवी जो होता है वो होता है गामा, और गामा का फॉर्मूला होता है सिंपल डिग्री ऑफ फ्रीडम के टर्म्स में क्या होता है, one plus two by F. F की जगह एन लिखना है, तो आपका आंसर क्या हो गया, फोर्थ, है ना। बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन देखो NEET में पूछे जा रहे हैं, ज्यादा घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते जाओ, आपके NEET के ये वाले क्वेश्चन बिल्कुल ईजी होंगे, देखते ही टिक होने वाले क्वेश्चन है तो। ओके बेटा, 23 के बाद आता है 24। 24 में बोल रहे हैं कि एक दो कंटेनर है, है ना, सेम टेम्परेचर पर दो कंटेनर में गैस ए और बी भरते हैं, गैस ए का टेम्परेचर बी के टेम्परेचर से डबल है। तो पहली चीज जो इन्होंने बोली है P A is twice of P B, है ना। फिर उसके बाद बोल रहे हैं इन कंडीशन के कंडीशन में गैस ए की डेंसिटी बी की डेंसिटी से ज्यादा है, तो ए की डेढ़ गुना है, ठीक है। तो आपको बोल रहे हैं कि इनके मोलर जो वेट है उसका रेशियो बताओ, है ना। तो देखो सिंपल सा पहले अपन एक इक्वेशन काम में लेते हैं, पीवी बराबर एनआरटी, ठीक है। अब एन आप कैसे निकालोगे, mass by molar mass R T P V, तो प्रेशर इसको करेंगे मास बाय वॉल्यूम, तो ये आएगा हमारे पास mass by volume R T by M, तो ये कितना हो जाएगा rho R T by M. अब हमें मोलर मास, ये मॉलिक्यूलर मास का रेशियो पूछा है, यानी कि मोलर मास का रेशियो, तो M A by M B कितना हो जाएगा, M A by M B हो जाएगा rho R T by P से अगर देखें, आ, ये बेसिकली एम की वैल्यू है, सॉरी मोलर मास की वैल्यू आ जाएगी इससे, ठीक है। तो इससे मोलर मास की जो वैल्यू आएगी मेरे पास वो आएगी ये। अब मुझे m का रेशियो पूछा है, तो M A by M B क्या हो जाएगा, rho A by rho B, P inverse में है ना, तो P B by P A. अब rho A by rho B का रेशियो कितना दिया आपको, rho A by rho B दिया हुआ है 1.5, और P A by P B कितना दिया हुआ है 2, तो ये कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर, सिंपल सा। अब ये कई बच्चे सोचते हैं सर ये तो मोलर मास का रेशियो, हमसे तो मॉलिक्यूलर मास का रेशियो पूछा गया। तो मोलर मास और मॉलिक्यूलर मास में रिलेशन क्या होता है भाई, जो मोलर मास होता है वो एन ए मॉलिक्यूल्स का ही तो मास होता है, मास ऑफ मॉलिक्यूल, भाई एक मोल में एन ए मॉलिक्यूल होते हैं, तो मोलर मास बराबर N A into M molecule, तो आप एन ए इंटू एम करोगे तो एन ए से एन ए कट जाएगा, तो मॉलिक्यूलर मास का रेशियो वही आएगा जो मोलर मास का रेशियो है। ओके बेटा, तो रेशियो की वजह से कोई दिक्कत नहीं है, कोई कंफ्यूजन इसमें? तो आपका आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन, 24 का फोर्थ। ओके बच्चों, अगला आता है 25 नंबर क्वेश्चन। 25 में आपसे बोला है कि 27 डिग्री टेम्परेचर और प्रेशर पे आपको किसी गैस के मॉलिक्यूल्स की आरएमएस स्पीड 200 गिवन है। फिर ये बोलते हैं कि जब आप इसका टेम्परेचर 127 और प्रेशर कम कर देते हो तो आरएमएस स्पीड क्या होगी। देखो आरएमएस स्पीड का सिंपल सा फॉर्मूला है थ्री आर टी बाई एम। इसमें कहीं भी प्रेशर आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है, मतलब प्रेशर पे कोई डिपेंडेंसी नहीं है, मतलब V by V dash equals to T by T dash. पहला टेम्परेचर कितना है 273 प्लस 27 और दूसरा टेम्परेचर कितना है 127। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास 300 बाई 400, यानी कि रूट थ्री बाई फोर, फोर का स्क्वायर रूट टू, यानी कि वी डैश बराबर Two by root three V, और वी की वैल्यू कितनी है आपके पास 200। तो ये आपका आंसर हो गया 400 बाई रूट थ्री। Four hundred by root three यानी कि ये मेरा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आ रहा है, इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये हो गया फर्स्ट ऑप्शन। इसके बाद हम आते हैं दोस्तों, अगला आता है 26 क्वेश्चन। इसमें आपसे वापस गैस की डेंसिटी पूछी, टेम्परेचर, प्रेशर, वॉल्यूम दिया हुआ और मॉलिक्यूल का मास एम दिया हुआ है। तो देखो मॉलिक्यूल के टर्म्स में आपके पास फॉर्मूला क्या होता है, पीवी बराबर एन के टी, है ना। तो अब यहाँ पे हमारे पास मॉलिक्यूल का मास है ना, तो एन कैसे लिखोगे आप? आप एन लिखोगे टोटल मास जो अवेलेबल है, उससे पहले तो आप क्या निकालोगे, मोल निकालोगे। तो मास बाई मोलर मास है ना, इंटू एन ए के टी, ये हो गया पीवी। तो मास बाई वॉल्यूम आप करोगे, इधर आ जाएगा एन ए एम के टी और इधर पी। मास बाई वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी। तो ये हो जाएगा rho N A by M K T, है ना। अब यहाँ पे एम क्या होता है, एम होता है actually molar mass. Molar mass होता है एन ए इंटू एक मॉलिक्यूल का मास। तो M N A by M क्या हो जाएगा, एन ए बाई इसको मैं लिख सकता हूँ रो बाई, ये आ जाएगा एन ए बाई एम का मतलब क्या हो जाएगा, एन ए बाई एम हो जाएगा one upon M K T. तो मेरे पास रो का फॉर्मूला हो जाएगा इससे, रो बराबर पी एम अपॉन के टी। तो पी एम अपॉन के टी मेरा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। दूसरा, आप इसको डायमेंशन से क्रॉस चेक भी कर सकते हो, ठीक है बेटा। तो ये आपका ऑप्शन वैसे तो बन रहा है, आप चाहो तो रो का ये फॉर्मूला डायरेक्ट भी याद रख सकते हो। बिल्कुल इजीली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, कहीं कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं है। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं हमारे 27 नंबर क्वेश्चन पे। तो 26 का आपका आंसर क्या हो जाएगा, 26 का आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। ओके बच्चों, अगला आता है 27 नंबर क्वेश्चन। 27 नंबर क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक मिक्सचर में टी टेम्परेचर पे 2 मोल ऑक्सीजन और 4 मोल ऑर्गन है, है ना, और इसमें वाइब्रेशन वाली डिग्री को इग्नोर करना है, तो आपको टोटल एनर्जी बतानी है सिस्टम की। तो देखो यू क्या हो जाएगा, एक तो आपका ऑक्सीजन का प्लस यू क्या हो जाएगा आपका ऑर्गन का। हमें पता है यू का फॉर्मूला होता है F by two N R T, ठीक है। अब एफ बाई टू ऑक्सीजन के लिए एफ कितना है, ऑक्सीजन का एफ होता है फाइव बाई टू, एन कितना है इसके 2 मोल है आर टी। फिर आपके पास ऑर्गन होती है मोनोटॉमिक गैस, इसके कितने मोल दिए मैं, 4 मोल और उसके बाद आर टी, तो ये हो जाएगा आपके पास फाइव आर टी और ये हो जाएगा सिक्स आर टी। टोटल कितना आ जाएगा आपके पास इलेवन आर टी। ये आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। ओके बेटा, तो इसमें सिंपल सा आपका जो इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला था F by two N R T, उसको यूज करना है, दोनों गैस की इंटरनल एनर्जी को जोड़ना है, ये इसका बेसिक कंसेप्ट है। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं हमारे 28 क्वेश्चन पे। 28 में आपको ये बताना है कि कितना टेम्परेचर ऑक्सीजन का कर दें कि ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल जो है वो अर्थ एनवायरनमेंट से एस्केप कर जाए, मतलब कि अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकल जाए। तो ग्रेविटेशनल फील्ड को एस्केप करने के लिए जो आरएमएस स्पीड होनी चाहिए वो एस्केप स्पीड से ज्यादा होनी चाहिए, एटलीस्ट बराबर तो होनी चाहिए, है ना। आरएमएस का फॉर्मूला क्या होता है, root three R T by M. तो इससे टेम्परेचर क्या आ जाएगा आपके पास, V E square M upon three R. अब वी स्क्वायर की वैल्यू, वी ई होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, तो किलोमीटर पर सेकंड को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करके स्क्वायर कर दिया। मोलर मास कितना होता है ऑक्सीजन का, 32 ग्राम, ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर लो, 3 आर कितना हो जाएगा 25 बाई 3। ठीक है, जब हम इस टेम्परेचर को सॉल्व करते हैं तो ये कैलकुलेशन सॉल्व करने पे हमारा आंसर जो बनता है वो बनता है थर्ड ऑप्शन। ओके, तो इसका मतलब इसको सॉल्व करने पे जो आपका टेम्परेचर आएगा वो अप्रोक्स आता है 83.60 into ten to the power three kelvin. तो उसको सॉल्व करके फिर 8.360 टेन पावर फोर केल्विन कर दिया गया। ओके, तो आपका 828 का आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर इसके बाद हम बात करते हैं हमारे 28 के बाद 29 क्वेश्चन की। 29 क्वेश्चन बोल रहे हैं कि कंटेनर में जो गैस भरते हैं उसमें टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा। देखो टेम्परेचर बढ़ाने से एक तो फिक्स कंटेनर है, है ना, भाई कंटेनर फिक्स हो गया तो वॉल्यूम तो आपका हो गया कांस्टेंट, वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया। अब वॉल्यूम कांस्टेंट होने का मतलब ये है कि इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस जो है ना वो चेंज नहीं होगी, है ना। तो इसका मतलब जो मीन फ्री पाथ जिसको हम बोलते हैं वो आ जाएगा कांस्टेंट। ठीक है, अब आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ाने से देखो मॉलिक्यूल्स की जो आरएमएस स्पीड है ना वो आरएमएस स्पीड बढ़ेगी। आरएमएस स्पीड बढ़ेगी तो मॉलिक्यूल जल्दी जल्दी डिस्टेंस कवर कर लेंगे, तो जो लैम्डा बार को कवर करने में टाइम लगता है इसको हम बोलते हैं रिलैक्सेशन टाइम, वो कम हो जाएगा। ठीक है, आरएमएस स्पीड बढ़ने से क्या होगा, जो आपका प्रेशर होता है, प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, one by three rho V R M S square. तो आर एम एस बढ़ने से प्रेशर की जो वैल्यू है वो भी बढ़ जाएगी, है ना। तो देखो पहला बोल रहा है कि प्रेशर कम होगा, गलत है। इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस कम होगी, ये भी गलत है। मास, मास तो टेम्परेचर डिपेंडेंट बिल्कुल भी नहीं है, है ना, तो ये भी गलत है। तो अब बोल रहे हैं कि काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, बिल्कुल काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। काइनेटिक एनर्जी का मतलब क्या, आपकी आरएमएस स्पीड बढ़ रही है, मास उतना ही है तो काइनेटिक एनर्जी तो बढ़नी है। दूसरा इसका फॉर्मूला होता है F by two N R T. तो F constant, N constant, R constant, आपका टेम्परेचर बढ़ाने से काइनेटिक एनर्जी तो बढ़ेगी मॉलिक्यूल की, तो ये तो कंफर्म है। तो 29 का ऑप्शन क्या हो जाएगा मेरा, फोर्थ ऑप्शन। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे 30 क्वेश्चन पे। बच्चों अगला आता है हमारा 30 नंबर क्वेश्चन। 30 नंबर क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक सिलेंडर में इतने प्रेशर और टेम्परेचर पे गैस भरी है तो आपको इसकी डेंसिटी बतानी है। देखो सिंपल सा डेंसिटी का भी अपन ने फॉर्मूला डेराइव किया था, क्या था अपने पास, P M upon R T. P कितना दिया आपको, पी दिया आपको 249 kilo pascal. Molar mass hydrogen के लिए कितना होता है, 2 ग्राम, ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर लो। आर कितना होता है 25/3 और टेम्परेचर कितना है 300। ठीक है, जब हम इसको सॉल्व करेंगे इस डेटा को तो हमारे पास जो डेंसिटी का आंसर आएगा वो आएगा point zero two, uh, point two. तो पॉइंट टू इसका ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन 30 का। इसमें कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं हमारे 31 नंबर क्वेश्चन पे, बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन। देखो डेंसिटी के दो बार, एक बार तो डायरेक्ट फॉर्मूला पूछा है, एक बार डेंसिटी के फॉर्मूला पे रेशियो वाला क्वेश्चन बना दिया और एक बार ये वैल्यू पुटिंग बना दिया। ठीक है, अगला आता हमारा 30 के बाद 31। 31 में बोल रहे हैं बिल्कुल आसान क्वेश्चन कि एक मोनोएटॉमिक गैस के लिए एवरेज थर्मल एनर्जी क्या होगी। तो देखो इंटरनल एनर्जी बोले या थर्मल एनर्जी बोले एक ही बात है। पहली बात तो क्या फॉर्मूला होता है, एफ बाई टू के टी। ये ध्यान रखना for single molecule, for molecule जो एनर्जी होती है वो इतनी होती है एफ बाई टू के टी। अब मोनोएटॉमिक गैस है तो मोनोएटॉमिक गैस के लिए एफ कितना होता है, थ्री बाई टू के टी। ठीक है, तो थ्री बाई टू के टी मेरा डायरेक्ट आंसर आ गया फोर्थ ऑप्शन 31 में। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं हमारे 32 नंबर क्वेश्चन पे। 32 नंबर क्वेश्चन जो है मीन फ्री पाथ का एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, है ना। तो मीन फ्री पाथ का फॉर्मूला क्या होता है, lambda bar is one upon root two pi D square N by V. ये एन बाई वी को क्या बोलते हैं, नंबर डेंसिटी ऑफ मॉलिक्यूल, जिसको इन्होंने यहाँ पे डायरेक्ट स्मॉल एन लिखा हुआ है। तो याद आएगा root two pi D square small N. तो ये मेरा आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला है, यहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूला भी पूछा गया है। फिर उसके बाद आता हमारा 32 का 33, जो कि एक बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड कॉलम मैचिंग है। आरएमएस स्पीड क्या होती है मॉलिक्यूल की, root three R T by M. Pressure क्या होता है, प्रेशर होता है हमारे पास one by three rho V R M S square. फिर उसके बाद एक मॉलिक्यूल की एवरेज काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी ये, और एक डायटमिक मॉलिक्यूल की कुल इंटरनल एनर्जी क्या होगी, है ना, वन मोल डायटमिक गैस की, तो five by F by two N R T से करेंगे ना, तो F by two N R T इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है F by two N R T. Diatomic का एफ कितना होता है फाइव और एन कितना वन मोल दिया हुआ है, ठीक है। और एक मॉलिक्यूल की एनर्जी क्या होती है, एक मॉलिक्यूल की एनर्जी होती है F by two K T, ये इसका फॉर्मूला, एफ की वैल्यू क्या रख दोगे थ्री, है ना। उसके बाद यहाँ पे प्रेशर, प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, प्रेशर का फॉर्मूला होता है one by three rho V R M S square, और आर एम एस स्पीड का फॉर्मूला तो direct root three R T by M होता ही है ना। तो देखो सिंपल से फॉर्मूला में कॉलम मैचिंग यहाँ पे पूछी गई है, तो मेरा ए का आंसर क्या हो जाएगा क्यू, है ना, ए का क्यू, बी का पी, सी का एस और डी का आर। सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। ओके, फिर आगे बढ़ते हैं थर्टी फोर में। थर्टी फोर में बोल रहे हैं कि अगर किसी गैस का मॉलिक्यूल, ये पानी का अगर मॉलिक्यूलर वेट या मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन अगर खत्म हो जाए तो उसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा। देखो अगर मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन खत्म हो गया तो पानी फिर पानी के फेज में रहेगा, वो आइडियल गैस, सारे मॉलिक्यूल दूर दूर चले जाएंगे। और एसटीपी पे हमें पता है कि एक मोल गैस का वॉल्यूम कितना होता है, है ना, volume of one mole gas, volume of one mole at STP कितना होता है twenty two point four litre. तो यहाँ पे टोटल वॉल्यूम पूछा है, तो टोटल वॉल्यूम क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मोल निकाल लूं divide by volume of one mole, उससे मल्टीप्लाई कर दूं। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कैसे निकालोगे, मास बाय मोलर मास, ये टोटल नंबर ऑफ मोल, ये कंसेप्ट। और एक मोल का वॉल्यूम क्या होता है ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर। तो सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा four five double zero gram, ये होता है एटीन ग्राम। ये ग्राम में कन्वर्ट कर दिया मैंने केजी को, है ना, twenty two point four litre. Solve करने पर आएगा टू फिफ्टी मोल, उसको फिर ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर से आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा fifty five six double zero litre. तो ये आएगा five six double zero litre. और एक लीटर कितना होता है, एक लीटर होता है ten power minus three metre cube. तो सॉल्व करने पर आ जाएगा five six double zero ten to power minus three metre cube. तो सॉल्व करने पर आपका आंसर आएगा five point six metre cube, third option. इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो बिल्कुल आपका जो बेसिक कंसेप्ट है उस पर क्वेश्चन ये बन रहा है, कोई कंफ्यूजन इसमें? अगला आता है हमारा थर्टी फाइव। थर्टी फाइव में ये बोल रहे हैं कि सेम कैपेसिटी, सेम कैपेसिटी का मतलब क्या होता है, सेम वॉल्यूम। तीन कंटेनर में आपने सेम टेम्परेचर प्रेशर पे गैस भरी हुई है, है ना।
पहले बर्तन में आपने हीलियम रखा है, दूसरे में क्लोरीन और तीसरे में सल्फर हेक्साऑक्साइड जो कि पॉलीएटॉमिक गैस है। तो ये बताना है कि आ, कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखो आरएमएस के लिए तो मैं सिंपल सा एक फॉर्मूला लिखता हूँ, root three K T by M, जिसका मॉलिक्यूलर मास कम होगा उसकी स्पीड ज्यादा होगी। यहाँ मॉलिक्यूलर मास सबसे कम किसका है? सबसे कम मॉलिक्यूलर मास जो है वो यहाँ पे हीलियम का है, बाकी सबका मॉलिक्यूलर मोलर मॉलिक्यूलर मास ज्यादा है। तो जो मॉलिक्यूलर मास में कम हल्की गैस है उसकी आरएमएस स्पीड ज्यादा होगी, तो मेरा फर्स्ट स्टेटमेंट सही हो गया। अब सेकंड गलत हो गया, आरएमएस स्पीड सल्फर हेक्साफ्लोराइड की तो कम है। फिर ये बोल रहे हैं कि सबके मॉलिक्यूल की जो नंबर है वो सेम नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे भाई? आपने जब पी वी बराबर एन के टी से करें तो प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर तीनों चीज सेम है, तो फिर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी तो सेम होंगे, तो ये तीसरा गलत हो गया। और ये बोल रहे हैं कि तीनों में आरएमएस स्पीड सेम होगी, ये गलत है। आरएमएस स्पीड तो ऑब्वियस बात है मास ऑफ मॉलिक्यूल पे डिपेंड करेगी, टेम्परेचर सेम होने से आरएमएस स्पीड सेम नहीं होगी, साथ में मॉलिक्यूलर मास का भी फिर देखना पड़ेगा। तो आपका 35 क्वेश्चन एकदम थियोरेटिकल क्वेश्चन है और ये यहाँ पे अपना जो है पार्ट कंप्लीट हो जाता है। तो 35 क्वेश्चन तक अपना ये पहला पार्ट कंप्लीट होता है। फिर जो नेक्स्ट लेक्चर होगा एट्थ, उसमें हम बात करेंगे थर्मोडायनेमिक्स और बचे हुए पोर्शन के बारे में। तो बच्चों यहाँ तक अपने जो, जो भी क्वेश्चन आपके यहाँ पे डाउट थे उनको आपने I hope अच्छे से समझा होगा और जो कंसेप्ट आपने यहाँ से सीखे उनको एग्जाम तक अपनी मेमोरी में रखें। ओके बच्चों, thank you, all the best.